पहरे बच्चो असलाम अलेकुम हमारे सामने बुक टुलिप सीरीज यह क्लास फिप्त और आज हम पढ़ने जा रहे हैं बुक वर्क एक छोटी सी पॉयम की जिसका नाम है दाईकल बच्चो हमने कल पढ़ा था इसमें चील का जिकिर हुआ है मैंने तफसील से आख को कल इसका माने बता दिया और जो इसमें निवर्ड्स जैसे क्लैस्प, क्रेग, क्रुकूट यह आए हैं यह भी हमने कल पढ़े हैं आज हमने इसकी बुक वर्क करनी है जिसमें इसकी क्वेस्टन्स और लेंग्वेज वर्क आज हम वही करेंगे ठीक, चूंकि इसमें तक्रीबन वन टू थ्री फूर क्वेस्टन्स है इन चार क्वेस्टन्स का हम जवाब लिखने की कोशिश करेंगे ठीक, पहला क्वेस्टन है इसका जिक्र तो हमने कल किया है, मैंने तफसील से बताया था आपको यह जो इगल है, चूंकि यह मौटेंज जो बहुत उचे पहड होते हैं, इन में कैसी यह बैठती है एक बार फिर दो राता हूं में आंसर यह बैठता बेठता है, है नहीं दो इन गाता है, यह क्रोडेंज जो इगल है, यह क्या कर रहिए था पहड है, वहां क्या कर रहिए था था यह जो eagle है, the eagle looks for its prey from the high mountains and descends like a thunderbolt when spots any answer, फिर दो रहाता हूं में, question number second का, the eagle looks for its prey from the high mountains and descends like a thunderbolt when spots any हो गया, दूसरा question, आप question number three, what is the eagle compared to in the end, why, यह जो eagle है, इसको किस चीज़ के साथ compare किया गया है, और क्यों, ठीर, यह भी हमने बढ़ा है का, तो बचो, इसका answer है, the eagle is compared to a thunderbolt in the end because it falls on its prey like the one, यह जो eagle है, इसको compare किया गया है, thunderbolt के साथ, वो कितनी तेजी के साथ, जमीन पर पढ़ती है, इसी तरह यह भी, यह जो eagle उचे पहाड़ों पे, किस की ताग में बैठी है, अपने शुकार की ताग में, यह शुकार पर ऐसे जपड़ती है, जैसे एक thunderbolt हो थी है, ठीक? That was question number three, now question number four, pick out the rhyming words from the poem, कल मैंने बताया था आपको, जब हम यह poem पढ़ते हैं, इसमें कौन-कौन से rhyming words है, जैसे पहले, He clasps the crag with crooked hands, इसमें आता है, hands, lands, stands, hands, lands, stands, और crawls, walls, falls, यह हमने कल पढ़ा था, जब हम यह poem पढ़ रहे थे, तो वहीं पर मैंने बताया था आपको, कि इसमें कहीं सारे rhyming words है, तो यह question number four, जो है, इसमें यह बताया गया, pick out the rhyming words from the poem, यह जो poem है, इसके rhyming words जो है, वो निकाल लीजे, या लिख लीजे, hands, lands, stands, crawls, walls, falls, ओके, तो हो गया इसके question, अब हमने इसकी book वर करने हैं, तो आप next class में बढ़ेंगे, ठीक, ओके,